नमस्कार, मेरा नाम निशा ओझा है और आप D T W twenty four news देख रहे हैं। फुलपरास के भाजपा कार्यकर्ता इस बार फुलपरास विधानसभा में भाजपा के उम्मीदवार को चाहते हैं। हालांकि मौजूदा विधायक गुलजार देवी जदयू के कोटे से है। 2015 के विधानसभा चुनाव में जदयू महागठबंधन का हिस्सा थी, लेकिन इस बार तस्वीर अलग है। इस बार जदयू एनडीए का हिस्सा है। ऐसे में फुलपरास के भाजपा कार्यकर्ता यहां से भाजपा के उम्मीदवार को चाहते हैं। इसके लिए वो कई तरह की मांग भी कर रहे हैं। आइए देखते हैं पूरी खबर।
क्या लगता है आपको कि जो फुलपरास की विधायक हैं गुलजार देवी वर्तमान में, उनके काम से आप संतुष्ट हैं?
नहीं, इस काम से संतुष्ट नहीं है।
क्यों, आखिर क्या कारण?
काम करने का उनका क्षमता नहीं है, वे असंतुष्ट, कम पढ़ी लिखी है, वे दूसरे पर निर्भर है, वही बात है। काम करने के लिए वो मजबूर हो गई है, मतलब काम नहीं कर पाती है।
मतलब मजबूरन वो विधायक है?
मजबूरन विधायक है, फुलपरास की धरती पर मजबूरन विधायक है।
तो क्या चाहते हैं इस बार आप?
इस बार हम लोग चाहते हैं, हम बीजेपी के पूर्व जिला महामंत्री हैं, अभी वर्तमान में जिला कार्यकारिणी सदस्य हैं। फुलपरास की धरती पर आज तक जब से देश आज़ाद हुआ है तब तक हमारे ही, मेरे दादा भी स्वर्गीय रसिक लाल यादव वहाँ दस वर्ष विधायक थे। अभी तक आज तक हमारे ही खानदान में इसी सिसवाबरी गांव में इसी बूथ नंबर से चौदह नंबर बूथ नंबर से आज तक अभी एमएलए एमपी रहा है, मुखिया भी है, प्रमुख भी है। कोई भी आदमी वहाँ पर सिसवाबरी से ही उम्मीदवार हो सकता है और वह सीट दे सकता है। वह है उपेंद्र यादव। लोग परिवर्तन चाह रहा है, लोग नया चेहरा ताक रहा है, लोग नया चेहरा खोज रहा है, उसमें उपेंद्र यादव एक नंबर पर है। और इसके चलते झंझारपुर में तीन है, तीन लपेट में आ जाएगा और सब सीट जाएगी। यदि उपेंद्र यादव को टिकट नहीं दिया गया तो तीनों सीट हाथ से निकल जाएगा, बीजेपी अधूरा रह जाएगा। यही मेरा कहना है।
अगर उपेंद्र यादव जी को टिकट नहीं मिलता है तो महा ये जो एनडीए गठबंधन ये सीट खो देगी,
एकदम खोल देगी। फुलपरास यादव का बहुल क्षेत्र है, आज से इतिहास रहा है, इसलिए उपेंद्र यादव।
तो गुलजार देवी तो भी तो यादव परिवार से ही आती है।
कोई बाईस साल तेईस साल से हैं, लगातार पति पत्नी राज कर रही है।
अच्छा, अच्छा, तो मतलब बदलाव चाहिए,
बदलाव जनता परिवर्तन के मूड में है, परिवर्तन चाह रही है, परिवर्तन देखना चाहती है।
तो परिवर्तन में उपेंद्र यादव ही क्यों, कोई और चेहरा?
और किसी के पास दम नहीं है। ये शादी ब्याह श्राद्ध सब में जाते हैं, लोगों के दुख दर्द में मदद करते हैं, सारी सुख सुविधाएं लोगों को देते हैं। जिसको शादी विवाह आता आते हैं तो उसको मदद करते हैं। मतलब
मतलब समाज से जुड़े हुए लोग हैं उपेंद्र यादव, इसीलिए आप चाहते हैं कि उपेंद्र यादव को मौका मिले। आपसे बात करेंगे, आप यहाँ आ जाए थोड़ा सा। आपको क्या लगता है कि जो वर्तमान विधायक हैं गुलजार देवी, उन्होंने क्षेत्र में अपने पाँच साल के दरमियान कोई काम नहीं किया है विकास का?
नहीं, काम विधायक हैं, कुछ ना कुछ तो काम किए ही हैं, लेकिन जनता उनसे नाखुश है। जैसे मान लो सबसे बड़ी बात होती है कि लोगों को जन वितरण प्रणाली है, इसके बाद शिक्षा व्यवस्था है, सड़क रोड है। तो आप देख लीजिए बगल में ही एक सड़क गई हुई है जो घोंघड़िया और फुलपरास को जोड़ने वाली सड़क है, इसमें पुल पुलिया नहीं है, अभी ये पिच पक्की सड़क नहीं है, जिस कारण से उनसे लोग जनता नाखुश है। हम लोग चाह रहे हैं कि इस बार परिवर्तन हो और परिवर्तन में हम लोग उपेंद्र यादव के पक्ष में इसलिए रखना चाहते हैं कि सतहत्तर से राजनीति करने वाले आदमी हैं ये, और ये आज तक चुनाव नहीं लड़े हैं। कोई भी पार्टी उनको चुनाव मतलब टिकट देने वक्त तक ठीक है, लेकिन टिकट से लड़े नहीं हैं। और सबसे बड़ी बात है, इनको यदि टिकट दिया जाएगा तो झंझारपुर में एनडीए गठबंधन, झंझारपुर जो जिला है भाजपा की, वो एनडीए गठबंधन तीनों सीट जीत जाएगी। और यदि इनको टिकट नहीं देंगी तो इनकी अपनी एक क्षमता है, ये ऊर्जावान आदमी है जो तीनों जगह से लूज कर जाएंगे, जो पिछले बार देख चुके हैं भाजपा। झंझारपुर भी भाजपा लूज कर गई, फुलपरास भी लूज कर गई और घोंघड़िया भी लूज कर गई, सॉरी लौकी भी लौका भी लूज कर गई। तो हम लोगों का मंशा है कि हम लोग भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं। हम लोग चाह रहे हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी उपेंद्र प्रसाद यादव जी को टिकट दें, हम लोग एनडीए गठबंधन के तीनों सीट हम लोग मेहनत करके ईमानदारी पूर्वक जिता करके इनको कोट, कोटे में दे देंगे।
तो मतलब अ, अ, अभी अ, गुलजार देवी जो हैं वो जदयू से भी विधायक हैं। हालांकि जब चुनाव हुआ तो जब वो पिछली बार चुनाव लड़ी थी तो उस समय जदयू महागठबंधन के साथ थी, महागठबंधन के साथ वो चुनाव लड़ी थी। तो अभी अगर जिस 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 तरह से जेडीयू की ही वो सीटिंग विधायक है, तो क्या लगता है आपको कि ये सीट चेंज हो सकता है? आप बीजेपी से हैं इसीलिए क्या लगता है कि अब बीजेपी के खाते में ये सीट आ सकती है?
अभी तो संभावना बताया जा रहा है कि जो फुलपरास सीट भारतीय जनता पार्टी के होने होगी। ये जितने भी राज्य स्तरीय नेता हैं या प्रदेश के पदाधिकारी हैं, सब लोग बोलते हैं कि जो नहीं झंझार, इस बार झंझारपुर और ये क्या कहते हैं फुलपरास दोनों सीट भारतीय जनता पार्टी कोटे में जाएगी।
इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर अब तक आपने हमारे पेज को लाइक नहीं किया है तो Facebook पर लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।